नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने primary education point YouTube channel में। आज मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि मुझे पता है आजकल का समय आप सभी के लिए बहुत कीमती है। आज मैं आपको थोड़े से समय में ही आपको ऐसे तथ्य के ऊपर ऐसे कंटेंट लेकर आया हूँ जिसका आपके शिक्षा मनोविज्ञान में बहुत अधिक महत्व है। ठीक है, जब भी आप बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में प्रश्न उत्तर सोल्व कर रहे होते हो तो वहाँ आपको एक दो प्रश्न किससे मिलता है, वृद्धि या अभिवृद्धि या विकास से मिल जाता है। तो चलिए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है वृद्धि, जिसे हम अभिवृद्धि भी कहते हैं। वृद्धि या अभिवृद्धि विकास में अंतर बताएंगे हम। ठीक है, इसको जानने से पहले सबसे पहले हमें जानना होता है वृद्धि क्या है, वृद्धि क्या है। अब देखो, वृद्धि आपने पढ़ा होगा कि जो हमारी शारीरिक संरचना में जो परिवर्तन होता है, जो हमारे शरीर जो बढ़ता है, हमारे शरीर में जो परिवर्तन आता है, जो हमें प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देता है, वो क्या होती है, वृद्धि होती है। क्या होती है, वृद्धि होती है। और वृद्धि के साथ साथ हमारे जो व्यवहार में परिवर्तन आता है, वृद्धि के साथ साथ हमारे जो व्यवहार में परिवर्तन आता है, वो क्या होता है, विकास होता है। क्या होता है, विकास होता है। यानी वृद्धि के साथ साथ क्या होता है, वृद्धि के साथ साथ जो हमारे व्यवहार में परिवर्तन आता है और उस व्यवहार में परिवर्तन के कारण जो हमारे अंदर परिपक्वता आती है, ठीक है, वो क्या होता है, विकास होता है। यानी आप यहाँ पर अगर आप विकास की परिभाषा जानोगे तो क्या होगा, विकास का अर्थ क्या होता है, विकास का तात्पर्य शरीर एवं मन के होने वाले सभी प्रकार के परिवर्तनों से है। यानी हमारे शरीर में होने वाले संपूर्ण परिवर्तनों से क्या कर सकते हैं, हम विकास का अर्थ निकाल सकते हैं। यानी हमारे शरीर के सभी भागों का जो विकास होता है उसे हम क्या कहते हैं, विकास कहते हैं। अब चलिए मैं यहाँ पर आपके लिए कुछ नोट्स बना कर लाया हूँ, जिसमें क्या है, सबसे पहले दिया हुआ है अर्थ। ठीक है, अब देखो हम जिसमें हम अभिवृद्धि का अर्थ अर्थ जानेंगे और विकास का अर्थ जानेंगे। अब देखो जो अभिवृद्धि अभिवृद्धि होती है वो क्या होती है, शारीरिक पक्ष में होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है, वृद्धि कहलाता है। और विकास परिपक्वता की ओर बढ़ता हुआ एक निश्चित क्रम है। विकास क्या है, परिपक्वता की ओर बढ़ता हुआ एक निश्चित क्रम है। ठीक है, यानी जब हम परिपक्व होते हैं तभी ये माना जाता है कि हमारा क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। ये नहीं है कि हम लंबे लंबे बढ़ रहे हैं, लंबे लंबे बढ़ रहे हैं तो क्या हो रहा है, हमारा सिर पे शारीरिक जो जब हमारा शारीरिक विकास हो रहा है तो हमारी लंबाई बढ़ रही है, तो क्या हो रही है, सिर्फ वृद्धि हो रही है। अगर आपका वृद्धि भी हो रही है, ठीक है, तो साथ के साथ आपका मानसिक विकास भी हो रहा है, ठीक है, यानी आप परिपक्व हो रहे हैं, तो क्या हो रहा है, हमारा विकास हो रहा है। क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए सेकंड है क्षेत्र, सेकंड है क्षेत्र। अभिवृद्धि का जो क्षेत्र है वो क्या संकुचित है, अर्थात सीमित है। सीमित क्यों है? क्योंकि ये सिर्फ एक पक्ष में ही दिखाई देती है, ठीक है, क्योंकि ये हमें सिर्फ एक पक्षीय होती है, इसलिए इसका जो क्षेत्र हो क्या संकुचित है। और जो विकास है इसका क्षेत्र क्या है, व्यापक है। इसका क्षेत्र क्या है, व्यापक है। इसका क्षेत्र व्यापक अर्थात विस्तृत होता है। इसमें क्या होते हैं, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, धार्मिक, आध्यात्मिक सभी प्रकार के परिवर्तन क्या होते हैं, शामिल होते हैं। वैसे तो देखो जब भी आपको बताया जाता है कि जो हमारे शरीर में जो विकास विकास होता है, ठीक है, उसके क्या होते हैं, बहुत सारे पहलू होते हैं, जैसे शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, मानसिक विकास, स्नायुक विकास, भाषाई विकास, बौद्धिक विकास, संवेगात्मक विकास, नैतिक विकास या फिर आध्यात्मिक विकास। ये सभी क्या है, विकास के क्षेत्र हैं। उसके बाद है मापन। अब देखो यहाँ पर मापन में क्या है, मापन में देखेंगे हमें, मापन में क्या है, वृद्धि के होने, वृद्धि में होने वाले परिवर्तनों को नापा जा सकता है और कद, भार और आकार में वृद्धि, यानी जो वृद्धि होती है उसमें हमारे शरीर में जो परिवर्तन होते हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, उनका नाप तोल कर सकते हैं, उनको नापा तोला जा सकता है। जैसे हमारा कितना लंबा कद है, हमें कितना वजन है हमारा और कितना आकार कैसा है, ठीक है। उसके बाद देखो जो विकास में अधिकांश परिवर्तन होते हैं उनको मापा नहीं जा सकता, ठीक है। अब कहें भी जो आपके अंदर संवेगात्मक विकास हुआ है उसको कैसे मापे हम। अब संवेगात्मक विकास क्या हुआ है, संवेगात्मक विकास जुड़ा हुआ हमारी भावनाओं से, ठीक है, यानी हम, हम हमारे अंदर जो भावनाएं हैं, अब हमारे अंदर कोई स्थिति आती है, उस स्थिति, उस, उस स्थिति में हम क्या होते हैं, हमारे अंदर क्रोध होता है, हम क्या करते हैं, अपने आप को क्रोधित दिखाते हैं, या फिर क्या करते हैं, क्या करते हैं हम हंसकर दिखाते हैं, यानी हमारा स्वभाव कैसा है। या कोई भी परिस्थिति आती है उसमें हम साहस से काम लेते हैं या डर कर काम लेते हैं, वो किससे जुड़ा हुआ, हमारे संवेगात्मक विकास से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है, हमारे संवेगात्मक विकास से जुड़ा हुआ। अब उसको मापा तोला नहीं जा सकता है, इसलिए जो विकास है उसमें जो परिवर्तन होते हैं उनको मापा नहीं जा सकता है। उसके बाद समय या अवधि। अब देखो इसकी समय या अवधि भी क्या होती है, निश्चित होती है। वृद्धि की आयु निश्चित होती है, जो हमारे अंदर वृद्धि होती है उसकी आयु क्या है, निश्चित होती है। एक निश्चित समय किशोरावस्था के बाद रुक जाती है। अब आप कहोगे सर किशोरावस्था के बाद नहीं रुकती, ये तो क्या है, होती रहती है, जैसे हमारे नाखून बढ़ते रहते हैं, बाल बढ़ते रहते हैं। ऐसा क्यों? अपने नाखून और बाल नहीं देखने, क्योंकि जो नाखून और बाल हैं वो तो क्या है, एक मृत कोशिका है, ठीक है, वो तो ऐसे ही बढ़ती रहती हैं। लेकिन जो हमारे शरीर की जो जितनी वृद्धि होनी होती है वो किशोरावस्था में अठारह या बीस वर्ष तक हो जाती है। उसके बाद आप कहोगे सर हम तो मोटे हो जाते हैं। नहीं, मोटा से आपका कोई भी लेना देना नहीं है। अगर ऐसा हो रहा है तो समझ लेना आप फिट नहीं हो। उसके बाद देखो विकास का समय क्या होता है। विकास की आयु निश्चित नहीं होती है, अर्थात निश्चित होता है, यानी जो विकास है वो निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। आपने एक विकास का सिद्धांत भी पढ़ा होगा, विकास क्या एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। यह निश्चित नहीं है, यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो बच्चे के जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है। देखो अगर आप मैं, मैं जो आज आठ नौ पॉइंट करवा रहा हूँ, यदि आप इनको अच्छी तरह कर लोगे तो आपको वृद्धि और विकास से, से संबंधित और कहीं भी कोई भी कंटेंट, कोई भी आपको मैटर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। इन्हीं में से आपको पेपर के अंदर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट डेड श्योर आपको इन्हीं में से पेपर के अंदर मिलेगा, क्योंकि मैंने आज तक जितने भी एग्ज़ाम दिए हैं एक भी इनसे बाहर नहीं गया है। उसके बाद देखो क्या है, उसके बाद है निर्भरता। अब निर्भरता देखो, वृद्धि के, वृद्धि क्या है, विकास के बिना संभव है। देखो वृद्धि विकास के बिना संभव है, क्यों है भाई? देखो अब देखो अब आप देखते होगे कोई व्यक्ति क्या है, बड़ा हो जाता है, बड़ा हो गया तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो बड़ा हुआ तो उसका मानसिक विकास भी हुआ होगा, ये बिल्कुल वृद्धि पर डिपेंड नहीं करता। और आप देखते भी होगे कि कितने बड़े बड़े अब उसका कद भार बढ़ जाता तो हम सोचते होंगे ये तो मानसिक रूप से भी क्या हो गया होगा, विकसित हो गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। अब आप देखते होगे कोई मोटा हो जाता है तो मोटे के कारण एक बालक में क्या है, वृद्धि हो जाती है, तो ज़रूरी नहीं है जो उसकी कार्य क्षमता है उसमें वृद्धि हुई होगी, लेकिन कार्य क्षमता किससे जुड़ी हुई है, वो तो विकास से जुड़ी हुई है। अब देखो विकास का, विकास किस पर निर्भर है, विकास वृद्धि के बिना संभव है भी और नहीं भी है। देखो भाई आप सभी को पता है जो वृद्धि है वो किसके अंदर समाहित है, विकास के अंदर, ठीक है। विकास का ही पार्ट है एक वृद्धि, ठीक है, क्योंकि जो, जो हमारे सभी पक्षों किसमें शामिल हैं, विकास के अंदर शामिल हैं, तो ठीक है। तो विकास है वृद्धि के बिना संभव हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। ऐसे उदाहरण हमें बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद देखिए पक्ष देखिए, अब यहाँ पर देखिए जो पक्ष वृद्धि क्या है, एक पक्षीय एक पक्षीय कैसे है, सिर्फ शारीरिक पक्ष की वृद्धि होती है, लेकिन विकास है वो बहुपक्षी, बहुपक्षीय है। अब मैंने बताया था जो विकास के पक्ष भी कितने हैं, वैसे तो आमतौर आमतौर पर चार होते हैं, जैसे शारीरिक, सामाजिक, मानसिक और संवेगात्मक विकास है। लेकिन इसके क्षेत्र हम कम से कम कह सकते हैं दस भी हो सकते हैं, वो मैंने आपको पहले बता दिए हैं। उसके बाद आप देखोगे, उसके बाद क्या है, उसके बाद है, उसके बाद देखो, उसके बाद है परिमाणात्मक या गुणात्मक। परिमाणात्मक आपने परिमाणवाचक विशेषण पढ़ा होगा जिसमें माप तोल का पता चलता है। वृद्धि में होने वाले परिवर्तन परिमाणात्मक अर्थात मात्रात्मक होते हैं। जो वृद्धि में जो परिवर्तन होते हैं क्या होते हैं, परिमाणात्मक होते हैं, अर्थात जिनको हम माप तोल सकते हैं। लेकिन विकास में दोनों होते हैं, विकास में परिमाणात्मक भी होते हैं और क्या होते हैं, गुणात्मक होते हैं, दोनों होते हैं। ये कई बार ऐसे पूछा जाता है। उसके बाद प्रत्यक्ष और परोक्ष। प्रत्यक्ष तो क्या होता है, जो हमारी आंखों के सामने होता है, और परोक्ष, परोक्ष जो हमारी आंखों के सामने नहीं होता। यानी कई बार तुम्हें ये भी पता होगा कोई काम सीधे हो जाता है जिसका हमें पता चलता, परोक्ष यानी जिस जो काम बहुत लंबे समय तक होता रहता है। जैसे देखो, वृद्धि में होने वाले परिवर्तन प्रत्यक्ष होते हैं, यानी वृद्धि में जितने भी परिवर्तन होते हैं वो हमारी आंखों के सामने होते हैं। लेकिन विकास में होने वाले अधिकांश परिवर्तन परोक्ष होते हैं, यानी वे क्या होते हैं, जैसे वृद्धि तो क्या है, आप पता चल जाता है कि अठारह किशोरावस्था तक क्या हो जाती है, पूरी हो जाती है और हमें दिखाई देती है। लेकिन विकास ऐसा नहीं होता, वो समय के अनुसार क्या होता है उसको दिखाई देता है। उसके बाद देखो, उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये बहुत ही आपके लिए बहुत मायने रखता है, पूर्वानुमान या भविष्यवाणी। पूर्वानुमान या भविष्यवाणी। अब आप कहोगे कि जो जो वृद्धि है उसको भविष्यवाणी, देखो वृद्धि के आधार पर, यानी शुरू में ही जब बच्चा जन्म लेता है उसी के आधार पर हम इसकी भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं कि भाई ये कितना लंबा जाएगा, मोटा बनेगा या पतला बनेगा, कैसा होगा, हम इसकी, इसका पहले अनुमान नहीं लगा सकते हैं। लेकिन जो विकास होता है, कई बार तुमने एक कहावत सुनी होगी कि पूत के पाँव पालने में ही पिछाने जाते हैं, ठीक है। तो उससे हम क्या कर सकते हैं, भविष्यवाणी कर लेते हैं कि ये आगे जाकर कैसा बनेगा, यानी जो उसकी, जो उसकी शेषावस्था बालावस्था होती है उसी से हम उसकी भविष्यवाणी कर सकते हैं कि आने वाले समय में यह बच्चा कैसा बनेगा। तो यहाँ पर आपके जो वृद्धि और विकास है के में जो अंतर बताए हैं मैंने, आपको एक बार वीडियो को ध्यान से देख लेना, ये, ये एक बार समझ में नहीं आए तो दोबारा फिर देख लेना, और जब आप पेपर में बैठो तो इस वीडियो को ध्यान में रखना, इसी में से आपको ज़रूर क्वेश्चन आंसर मिलेंगे। और आ करके अगर आपको इसमें से मिल जाए और आपको कुछ फ़ायदा नज़र आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यदि आपको अभी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर देना और आप सभी का वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।